देवभूमि उत्तराखंड में गौ माताओं की सेवा में तत्पर संस्था अखिल भारतीय श्री हनुमान गौ सेवा ट्रस्ट की आज संयुक्त मीटिंग, तमाम सदस्य और जो भी समिति से जुड़े हुए लोग हैं, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, कोषाध्यक्ष से लेकर तमाम समिति की आज संयुक्त मीटिंग। हालाँकि यदि मैं देवभूमि की बात करूँ, धामों पर हमारे जो खास बुलेटिन है उसके मद्देनजर भी कई जगह पर देखा गया अभी भी गौ माताएँ सड़क पर डोलती नजर आए। बहरहाल यदि मैं संस्था की बात करूँ तो आ, कई सालों से गौ माता की सेवा करती है अखिल भारतीय श्री गौ हनुमान सेवा ट्रस्ट की जो संस्था है और लगभग 286 से ज़्यादा गाय वहाँ पर पहले हैं और पूर्व में भी 10 महीने पूर्व संस्था के द्वारा लगभग 87 गाय ली गई थी और फिर संस्था का जो प्लान बन रहा, आज मीटिंग में जो फैसला किया गया। बात करेंगे महाराज जी से जो समिति के अध्यक्ष हैं, तमाम सदस्यगण, क्या आगे प्लान है। बहरहाल ऐसे निकल के आ रहा सौ गाय और संस्था के पास जो जगह है लेने का आगे जो तैयार किया गया, कब लेंगे, क्या डेट रहेगी, बताएँगे समिति के लोग। और सौ और गौ माताओं के लिए व्यवस्था बनाई जा रही है। यदि मैं समिति की बात करूँ तो बड़ेती चिन्याली सौड़ विकास खंड में ही ऑफिस है और पूरे जिला भर की बात करूँ गौ माताएँ ली जाएँगी, ऐसा निकल के आ रहा। बहरहाल बात करेंगे स्वामी जी से, अध्यक्ष हैं। और स्वामी जी, ये जो अभी आज जो मीटिंग हुई है, आज का मीटिंग का जो पूरा जो कंक्लूजन है, निष्कर्ष क्या निकाला गया, क्या प्लान रहा, थोड़ा बताइए आप।
आज अखिल भारतीय श्री हनुमान गौ सेवा ट्रस्ट के कार्यालय पे संभ्रांत व्यक्तियों के सानिध्य में जो अलाप कर निराश्रित गौवंश हमारे नगर क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में घूम रहा है, कष्ट पा रहा है, हम सबने निर्णय किया है कि हमारे पास सौ गायों की क्षमता का गौवंश गौ सदन तैयार है, हमारे पास सब व्यवस्था है, तो हम सब मिलकर ये निर्णय ले रहे हैं कि इन सभी गायों को संरक्षित किया जाए। बरसात का महीना आने वाला है, गायों को शरण मिले। अब मैं तो बचपन से गौ सेवा करता रहा हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि उत्तरकाशी क्या पूरे उत्तराखंड में एक भी गाय निराश्रित अलाप कर रोड पे न घूमे। और सबसे निवेदन करता हूँ, जो गौपालक हैं अकारण गाय को मत छोड़ें। अगर उनके पास व्यवस्था नहीं है तो हमारे गौ सदन में लाएं, हम उन गायों की संरक्षा करेंगे, उनका पालन पोषण करेंगे और यदि संभव हुआ तो उनको दूध पीने के लिए एक आधी गाय दे भी सकते हैं, क्योंकि हमारे पास एक तो बद्री नस्ल की गायें हैं जो कम दूध देती हैं, बैल भी हैं हमारे पास, सांड भी हैं। तो मैं अभी ये मीटिंग में निश्चय किया गया है कि हम सब इतवार के दिन गायों को एकत्रित करके पैदल मार्ग से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर है यहाँ से गौसदन, हम सब लोग ले जाएं, क्योंकि गाड़ी में ले जाने से गायों के घायल होने का, परेशान होने का डर रहता है।
और मैं सबसे निवेदन यही करता हूँ, सभी गौ भक्तों से निवेदन करता हूँ कि गाय हमारी माता है, राष्ट्र माता घोषित किया है उत्तराखंड सरकार ने। मैं पुनः उत्तराखंड सरकार को धन्यवाद देता हूँ जो गौवंश के लिए इतने सुहृदय हैं। हमारे मुख्यमंत्री, हमारे पशुपालन मंत्री नित्य निरंतर चिंता रखते हैं कि कोई भी गाय सड़क पे न रहे और अस्सी रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जो अनुदान उन्होंने दिया है, मैं सरकार से निवेदन करता हूँ कि जो बेरोजगार बच्चे गायों को पाल रहे हैं, एक महीने के बाद उनका अनुदान स्वीकृत किया जाए ताकि एक भी गाय निराश्रित न रहे। ये देवभूमि है, यहाँ गौ माता देव माता है। हम सब चाहते हैं कि उनकी सही से सुरक्षा हो, देखभाल हो। जय गौ माता, जय गोपाल।
महाराज जी, एक प्रश्न और है। अब कुछ दस महीने पहले आपकी संस्था ने दस गाय ली थी और निकल के आ रहा है कि उसमें जो है आ, सरकार जो पेमेंट देती है बहुत रुक के देती है, तो उसमें कुछ बदलाव जैसे कि आप बता रहे हैं कि हर महीने हो, तो आपकी संस्था को वहाँ से जो अभी इतना टाइम पीरियड हो गया, कई अभी मैंने गौ आयोग में भी गए थे, वहाँ पर आंदोलन चल रहा, तो ये कहाँ व्यवस्था में खामी है, सरकार अपनी ओर से कह रही। इवन जब मैं पूर्व की बात कर रहा हूँ तो पशुपालन मंत्री सौरभ बहुगुणा से डायरेक्ट इंटरव्यू हमने चलाया, उनका कहना था परिवर्तन होगा नियम, और फिर निकल के आ रहा आंदोलन चल रहा, तो ये क्या कहाँ अधिकारियों के बेस पे खामी है, ये सरकार कुछ डिक्लेयर नहीं कर पा रही?
सरकार ने अभी उत्तराखंड सरकार ने प्रत्येक गौ सदन को ऑनलाइन किया है, सबकी टैगिंग हुई है, वीडियो रिकॉर्डिंग हुई है, लेकिन सरकार के जो नियम हैं वो एक वर्ष के बाद औसत संख्या निकाल के ही वो अनुदान देती है। वो इसलिए देती है कि कोई फर्जीवाड़ा ना हो सके। सरकार तो अपनी तरफ से सुहृदय है गौवंश के लिए, परंतु सभी गौ सदन चलाने वाले जो हैं उनको अपनी आर्थिक स्थिति स्वयं देखनी चाहिए। सरकार कोई किसी का पैसा तो रोकती नहीं है, लेकिन मैं ये मांग करता हूँ कि जो 25 गौ सदन वाले जो बेरोजगार नौजवान चलाने की सोच रहे हैं उनको तो प्रति माह अनुदान मिले तो मेरा विश्वास है कि एक भी गाय रोड पे नहीं दिखेगी।
बहुत बहुत साधुवाद महाराज जी, जैसे अपनी सलाह बता रहे हैं, काफ़ी टाइम से संस्था चलाते हैं कि जो कम गाय रखते हैं यानी 25-50 वाले उनके यदि अनुदान मिले टाइम से तो शायद गौ माता का जो देख रेख है उसके लिए जो सरकार का जो प्लान है उसमें थोड़ा और इम्प्रूव हो सकता है। बहरहाल कुछ और सदस्यों से बात करेंगे। अब बडोनी साहब हैं, आपको तो बडोनी साहब बहुत आइडिया भी है, नेता भी हैं, बराबर मंत्रियों में भी रहते हैं, आपकी सरकार भी है। तो अभी जो देखने को मिल रहा है लगातार आप भी जानते हैं, पूर्व में हमने इंटरव्यू भी चलाया था, लेकिन ये निकल के ये आ रहा है कि मानो सरकार का जो हिसाब है दस दस महीने तक पेमेंट नहीं मिलेगा। कई गौ चलाने वालों से अभी हम आंदोलन में मिल के आए हैं तो कहीं ना कहीं खामी बनी हुई है। कुछ अपनी ओर से आप बताएंगे क्या कैसे ये सब निराकरण हो सकता है कि गौ माता को भी जो पालते हैं उनको भी पैसा टाइम से मिले, और कुछ ऐसा बताएंगे आप?
जी, सबसे पहले तो भगवान जी मैं आपका हार्दिक धन्यवाद देता हूँ कि आप जो है इस बरसात के मौसम में भी जो है हमारे अखिल भारतीय हनुमान गौ सेवा ट्रस्ट के जो है हमारे जो पूजनीय और माननीय अध्यक्ष मैं श्री महंत राम किशोर दास जी के जो है आश्रम में और मुख्यालय में जो है आज जो ये गौवंश को जो है संरक्षित करने के संबंध में एक बैठक आहूत की गई, उसमें आपने हम लोगों को समय दिया और मैं हमारे जो है परम पूज्य महाराज जी का आभार और धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि आपने जो है अपनी दूरदृष्टि जो है इन जो है निराश्रित गौ माताओं के जो है वंश पर डाली कि किस तरह से ये है हमारे नगर क्षेत्र में जो है लावारिस घूम रही है, इन्हें जो है भोजन की दिक्कत हो रही है, साथ में जो है जो नगर क्षेत्र के वासी हैं उन्हें जो है अपने फसलों के नुकसान से उनसे दिक्कत हो रही है। तो गायों का जो है गौवंश को जो है उनकी दिक्कत का समाधान और जो स्थानीय जनमानस है उनकी दोनों की जो है समस्याओं के समाधान के संबंध में जो है हम पूज्य हमारे महंत राम किशोर दास जी ने जो है ये निर्णय लिया है कि आप जो है हमारे नगर क्षेत्र से अनुमानित लगभग सौ गायों को जो है अपने आश्रम में जो है आश्रय उनको जो है संरक्षित करेंगे और उनकी सेवा करेंगे। इसके लिए हम सब यहाँ पर बैठे हैं। और नंबर दो जो आपका सवाल है तो इसमें जो मुझे लगता है कि जो सरकार के जो नियम थे, पूर्व में भी जो हमारे पूज्य महंत जी ने जो है माननीय मंत्री जी को जो है ये अवगत कराया और उन्होंने माननीय मंत्री जी ने जो है इन सभी जो है पहलुओं को जो है देखते हुए जो है पहले तीन वर्ष का जो उनका निर्णय था उसको जो है लगभग अब एक वर्ष कर दिया है शायद, संभवतः मुझे जानकारी है। और इस संबंध में हम भी वार्ता करेंगे माननीय मंत्री जी से, क्योंकि जो बेरोजगार लोग जो है रोजगार के सब के लाभ को देखते हुए गौवंश को बचाने हेतु तो अपने जो है छोटी छोटी पच्चीस गायों का जो समूह बनाकर जो है उनका लालन पालन कर रोजगार भी अपने लिए सृजित कर सकते हैं। और जो हमारे नगर क्षेत्र में और पूरे प्रदेश में जो है गौवंश जो है आवारा घूम रहा है उनको भी आश्रय मिल जाएगा। तो अगर सरकार से हम भी निवेदन करेंगे कि भैया ये साल भर ना होकर कम से कम दो या तीन माह में जो है क्वार्टरली जो है इनका जो है अनुदान दे दिया जाए, ताकि जो है जो गाय जो पालेगा जो व्यक्ति उसको भी जो समय पर जो है उसका लाभ मिल पाए और उस क्योंकि जो बेरोजगार होगा उसके पास इतनी आमदनी नहीं हो सकती कि तीन महीने तक या साल भर तक जो है वो किसी गौवंश का पालन पोषण करे। आप समझ सकते हैं कि पहाड़ों में जो है पालन पोषण के लिए जो है कितनी समस्याएँ से जूझना पड़ता है। प्रत्येक व्यक्ति को जो है उसके लिए कुछ न कुछ जो है अंश देना पड़ेगा। तो इन सभी समस्याओं को देखते हुए हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि हम माननीय मंत्री सौरभ बहुगुणा जी से मुलाकात कर जो है इस समस्या से अवगत कराएँगे और हमें पूर्ण विश्वास है कि वो हमारी लोकप्रिय उत्तराखंड सरकार और माननीय लोकप्रिय मंत्री जी जो है इसका कुछ न कुछ समाधान निकालेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे विजय बडोनी जी। कुछ और सदस्यों से बात करते हैं, कब डेट रहेगी, क्या प्लान रहेगा, कुछ औरों से बातचीत करते हैं। और दीपक पंत के साथ महेश बहुगुणा, देवभूमि उत्तराखंड से सीधी ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट बताते हैं और से बात करेंगे क्या कहना है और लोगों का।